आज के इस वीडियो में डेकोरेटर्स के बारे में आपको बताऊंगा। डेकोरेटर्स बेसिकली वो फंक्शंस होते हैं जो कि दूसरे फंक्शंस को चेंज करके रिटर्न करते हैं। सिंपली एक फंक्शन है जो कि एक दूसरा फंक्शन लेता है, उसको थोड़ा बहुत अपडेट करके दोबारा से रिटर्न कर देता है। एग्जैक्टली ये किस तरह से काम करते हैं, at the rate syntax Python में किस तरह से काम करता है, इस वीडियो में हम लोग यही देखने वाले हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो जो सबसे पहला सवाल आप लोगों के दिमाग में आएगा वो ये आएगा कि क्यों आप ऐसा करना चाहोगे, मतलब डेकोरेटर्स को यूज़ क्यों करना चाहोगे, आप ऐसा क्यों चाहोगे कि एक फंक्शन है वो एक फंक्शन रिटर्न कर रहा है, मतलब इस सब के पीछे मोटिवेशन क्या होगा, ये मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ सबसे पहले, और उसके बाद हम लोग जो है खुलासा करेंगे और चीज़ों का। लेकिन उससे भी पहले ना मैं ज़रा यहाँ पर आप लोग को पहले दिखाता हूँ क्या कर रहा हूँ, थोड़ा सा ना माहौल बना रहा हूँ। तो ये आ गया मेरा साइड में, जो भी यहाँ पर मैं लिखूँगा वो आएगा मेरा यहाँ पर साइड में। मैं कंसोल को यहाँ पसंद करता हूँ। और Repl की एक बहुत बढ़िया बात ये लगती है कि यार कुछ भी मैं यहाँ पर लिखूँ उसका आउटपुट यहाँ, ट्यूटोरियल यहाँ, वीडियो यहाँ, तो एक लर्निंग एक्सपीरियंस भी अच्छा रहेगा आपका, और मैं तो बहुत सेटिस्फाइड हूँ इस चीज़ से। और यहाँ पर देखो आप लोग कि Python decorators के बारे में आप लोग को बताता हूँ। तो, तो सबसे पहले तो एक बहुत ही बेसिक सा फंक्शन लिखेंगे, और ये मैं इस तरह से हेलो लिखूंगा। आप लोग कहोगे कि यार यहाँ पर हेलो और उसके बाद प्रिंट हेलो वर्ल्ड, और फिर उसके बाद यहाँ पर इसी को इन्वोक करके आप क्या साबित करना चाहते हो, ये शायद आप लोग बोलोगे। इसको रन करके यहाँ पर हेलो वर्ल्ड आ जाएगा, ये दिखा के क्या साबित करना चाहते हो। तो मैं कहूँगा कुछ साबित तो नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन आप लोग को एक चीज़ बताना चाहता हूँ मैं कि यार अगर मैं इस तरह से इसको रन करूँगा तो हेलो वर्ल्ड प्रिंट होगा। डेकोरेटर क्या होता है ये आपको बताना चाहता हूँ। मान लो कि एक फंक्शन है, ठीक है, मैं उस फंक्शन से चाहता हूँ कि वो फंक्शन गुड मॉर्निंग करे और उसके बाद कुछ करके दे। जैसे कि इसने डायरेक्टली मुझे हेलो वर्ल्ड दे दिया, मैं, मैं ये नहीं चाहता। मैं कहता हूँ कि भाई ये फंक्शन जो भी काम करे, मुझे नहीं पता ये क्या कर रहा है, ये एक ऐड नाम का फंक्शन हो सकता है जो कि प्रिंट करेगा ए प्लस बी, मुझे नहीं पता, या रिटर्न करेगा ए प्लस बी, लेकिन भाई ये इज्जत दे रिटर्न करने से पहले लोगों को जो भी इसको रन करे। मान लो एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं आप लोगों को कि क्या करे, इज्जत दे लोगों को रिटर्न करने से पहले। तो ये कुल मिलाकर मैं इससे ये चाहूँगा कि ये ऐड करने से पहले गुड मॉर्निंग बोले और उसके बाद बोले thank you for using this function. तो आप कहोगे कि यार ऐसा करना है तो ऐड को मॉडिफाई कर लो, लेकिन अब मान लो आपके पास 125 फंक्शंस हैं और आप चाहते हो हर फंक्शन के रन होने से पहले गुड मॉर्निंग रन हो, कोई भी रन करे, और उसके बाद जो है गुड नाइट रन हो या thanks for using this function run हो। आप में से कई लोग कह सकते हो ऐसा क्यों करना चाहेंगे, लेकिन जस्ट मैं आपको डेकोरेटर्स बता रहा हूँ कि आ, क्यों यूज़ करेंगे हम। अब मान लो ऐड फंक्शन है, मान लो मैं इसमें एक ग्रीट नाम का डेकोरेटर लगाता हूँ, ठीक है। इससे क्या होगा, मुझे ग्रीट नाम का एक फंक्शन बनाना होगा जो एक फंक्शन लेगा और एक फंक्शन ही रिटर्न करेगा। तो बेसिकली मैं क्या कर रहा हूँ, कुछ नहीं कर रहा हूँ, फंक्शन को मॉडिफाई कर रहा हूँ। सीधी बात, नो बकवास बोलता हूँ। डेकोरेटर्स एक फंक्शन को मॉडिफाई कर देते हैं। कैसे मॉडिफाई करेगा ये ग्रीट फंक्शन? मैं यहाँ पर कहूँगा भाई ये ग्रीट है, ये खुद में एक फ़ंक्शन लेगा, ये ग्रीट खुद में एक फ़ंक्शन को एज एन इनपुट लेगा और इसको एज एन इनपुट लेने के बाद ये क्या करेगा, सिंपली प्रिंट करेगा कुछ इस तरह से गुड मॉर्निंग, ठीक है। और इसके बाद इस फ़ंक्शन को रन किया जाएगा, ठीक है। और मैं यहाँ से ग्रीट अभी हटा देता हूँ। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक और फ़ंक्शन बनाऊँगा डेफ, और मैं यहाँ पर लिखूँगा एम एफ एक्स, यानी कि मॉडिफाइड एफ एक्स। और ये मॉडिफाइड एफ एक्स क्या करेगा, सिंपली रन करेगा इस लाइन को जो कि गुड मॉर्निंग प्रिंट करेगी, और इसके बाद यहाँ पर thanks for using this function. तो यहाँ पर thanks for using this function इस तरह से आ जाएगा। और आप लोग यहाँ पर देखो कि जैसे ही मैंने यहाँ पर thanks for using this function लिखा ना, तो यहाँ पर फिर क्या होगा कि मैं इसको रिटर्न कर दूंगा, इसी को रिटर्न एम एफ एक्स को। तो एम एफ एक्स को रिटर्न करने से क्या होगा कि जो ये फ़ंक्शन है वो रिटर्न हो जाएगा। अब क्योंकि मैंने रिटर्न कर दिया है यहाँ पर एम एफ एक्स को, अब मैं अगर कोई भी फ़ंक्शन रन करूँगा, मान लो मैं हेलो को मैं डेकोरेट करता हूँ इस डेकोरेटर से जिसका नाम ग्रीट है, अगर मैं कुछ इस तरह से इसको डेकोरेट करता हूँ और मैं हेलो को रन करता हूँ, तो आप लोग देखो जैसे ही मैं यहाँ पर हेलो को रन करूँगा तो क्या होगा कि ये सबसे पहले तो मुझे गुड मॉर्निंग बोलेगा और इसके बाद thanks for using this function बोलेगा, और ये फ़ंक्शन तो रन करेगा ही करेगा। एक्चुअली ये कह रहा है name greet is not defined, तो मुझे क्या करना पड़ेगा कि इसको ग्रीट के बाद लिखना पड़ेगा ताकि ये जो है मिल जाए। अब आप लोग देखो यहाँ पर गुड मॉर्निंग, हेलो वर्ल्ड और thanks for using this function यहाँ पर आ गया। तो ये काम किस तरह से कर रहा है, ये बेसिकली क्या कर रहा है कि जो मेरा हेलो फ़ंक्शन है उसको मॉडिफाई कर दे रहा है। हेलो के अंदर तो सिर्फ हेलो वर्ल्ड लिखा था, लेकिन इसने क्या किया, ये सिंटेक्स क्या कह रहा है, कह रहा है कि यार जो ग्रीट है ना वो एक डेकोरेटर है और हेलो को वो डेकोरेट कर रहा है, यानी कि सजा रहा है। किस हिसाब से सजा रहा है कि यार उसके पहले और बाद में कुछ काम हो रहा है। क्या काम हो रहा है वो यहाँ पर बताया गया है। तो डेकोरेटर कुछ नहीं है, वो एक सिर्फ सिंटैक्टिक शुगर है, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पर मैंने एक बात लिखी हुई है, decorator is a function that takes another function as an argument, returns a new function that modifies the behaviour of the original function. The new function is often referred to as a decorated function. The basic syntax for a decorator is the following. ये है। अब जो डेकोरेटर फ़ंक्शन होगा ना वो क्या करेगा, वो रिटर्न करेगा एक फ़ंक्शन, और क्या करेगा बेसिकली उस फ़ंक्शन को लेकर उसको मॉडिफाई करके रिटर्न कर देगा। जैसे इस केस में अगर मैंने यहाँ पर ये ऐसे किया है तो मैं बेसिकली क्या कर रहा हूँ, मैं हेलो ये करके हेलो रन कर लूँ, या फिर मैं ये अगर ना करूँ तो मैं कुछ ऐसे कह सकता हूँ, मैं कहता हूँ कि भाई ग्रीट को हेलो दो और उसको रन कर लो, फिर समझ रहे हो आप, ये भी ये भी यही चीज़ करेगा, ग्रीट को हेलो पकड़ाओ और इसको रन कर लो। तो ये करने का आसान तरीका है बस ये कि भाई इसी को डेकोरेट कर लो ना, ताकि इसको जब भी चलाया जाए इसको ऐसे के ऐसे ही रखो और आपको क्या मिलेगा, आपको ये वाला सिंटेक्स ऑटोमेटिकली मिल जाएगा ये लगाने से। इस बात पे थोड़ा विचार करो, रुको, देखो जो मैंने बोला एक बार और सुनो इस बात को, अगर डाइजेस्ट नहीं हो रही, कुछ चीज़ें एक बार में डाइजेस्ट नहीं होती हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग मुझसे कहते हैं कि यार हमें यार ये चीज़ समझ नहीं आई आपने जो बोली। कभी-कभी ठहरना पड़ता है, समझना पड़ता है चीज़ों को, ये उनमें से एक चीज़ है। देखो क्या किया मैंने, एक तो ये कर सकता था मैं बिना ये लगाए, फिर मैं ये नहीं लगाता एट द रेट ग्रीट। अगर मैं एट द रेट ग्रीट लगा रहा हूँ तो मुझे फिर ये करने की जरूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिकली हो जाएगा ये करके। लाइन नंबर 16 ऑटोमेटिकली हो जाएगी लाइन नंबर 17 करके अगर मैंने यहाँ पर एट द रेट ग्रीट लगाया। अगर मैंने एट द रेट ग्रीट नहीं लगाया तो मुझे कुछ इस तरह से करना पड़ेगा, रीडेबिलिटी कम, दिक्कतें होंगी, ठीक है। अब एक प्रैक्टिकल यूज़ केस मैंने यहाँ पर दिया हुआ है, आप लोग को वो दिखाना चाहता हूँ कि क्या हो रहा है यहाँ पर। प्रैक्टिकल यूज़ केस क्या है, एक लॉगिंग का यूज़ केस है जो कि मैंने यहाँ पर दिखाया हुआ है कि कभी भी आपको लॉगिंग करनी है और आपको ऐसे फंक्शंस को रन करना है जो कि आर्ग्यूमेंट पास करते हैं, जैसे कि ऐड ए कॉमा बी। अगर आप ऐड ए कॉमा बी को डेकोरेट करने की कोशिश करोगे ग्रीट से तो आपको आने वाली है दिक्कत, क्योंकि हमने क्या किया, ऐड तो दे दिया लेकिन ऐड के आर्ग्यूमेंट्स नहीं दिए हैं अभी तक। तो यहाँ पर क्या होगा कि जब मैं कुछ इस तरह से लिखूंगा, यानी कि मैं अगर मान लो इस पर ग्रीट नहीं लगाता हूँ और मैं कुछ इस तरह से लिखता हूँ, मैं इस लाइन को ज़रा कॉपी कर लेता हूँ ताकि अगर मैं सिर्फ यहाँ पर ऐड देता हूँ और इसको आर्ग्यूमेंट्स नहीं देता हूँ तब क्या होगा, तब यहाँ पर आप देखो, एक मिनट, मैं इसको आर्ग्यूमेंट्स यहाँ पर दूंगा लेकिन ऐड तक पहुंचेंगे नहीं आर्ग्यूमेंट्स, क्योंकि मैंने दिए ही नहीं आर्ग्यूमेंट्स, मैंने तो सिंपल ऐड फंक्शन दिया है, ठीक है। तो अब देखो अगर मैं इसको रन करूंगा तो यहाँ पर ये आर्ग्यूमेंट्स ले ही नहीं रहा है एम एफ एक्स, जिसकी वजह से मुझे एरर डेफिनेटली देखने को मिलेगा। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, हम कहेंगे यार कि अगर कोई भी आर्ग्यूमेंट्स है तो मैं यहाँ पर लिखूंगा स्टार आर्ग्स और स्टार स्टार क्वार्ग्स, जिसके बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। और क्या होते हैं star args? Star args basically आपके जितने भी आर्ग्यूमेंट्स हैं उनको लेने का तरीका है एज अ टपल, और ये एज अ डिक्शनरी सारे आर्ग्यूमेंट्स को लेने का तरीका है की वैल्यू पेयर्स के तौर पर, ठीक है। आई होप कि आप समझ गए इस चीज़ को। अब देखो यहाँ पर आर्ग्स और क्वार्क्स मुझे मिल गए। अब जब मैं एफ एक्स को रन कर रहा हूँ तो करूँगा आर्ग्स और क्वार्क्स के साथ, ठीक है, इस तरह से। और जब मैं रिटर्न करूंगा इसको एम एफ एक्स को तो मैं ऐसे के ऐसे ही रिटर्न कर दूंगा। अब मैं अगर इसको चलाऊंगा तो आप लोग देखो मैंने कहा ग्रीट एट वन कॉमा टू, तो इसने गुड मॉर्निंग किया, थ्री दिया और फिर ये दिया, ठीक है। तो जब भी आर्ग्यूमेंट्स होते हैं किसी भी फंक्शन में तो ये तरीका होता है करने का। और इस एग्जाम्पल को आप लोग ज़रूर पढ़ना। लॉगिंग मॉड्यूल क्या होता है, बेसिकली लॉग्स कंसोल पर देखने के काम आता है। आप अगर लॉग्स कहीं पर भी देखना चाहते हो कंसोल पर, या फिर मान लो आप लॉग्स को ट्रांसमिट करना चाहते हो ओवर नेटवर्क, आप यूज़ कर सकते हो लॉगिंग को, ठीक है। तो आई होप कि ये चीज़ समझ में आई। और फिर आप क्या कर सकते हो ना, इसमें लॉगिंग में एक चीज़ और होती है कि आप लॉगिंग लेवल्स डिफाइन कर सकते हो, जैसे कि डीबग एक लेवल होगी, इन्फो एक लेवल होगी, एरर एक लेवल होगी। तो आप कितनी ग्रैनुलर इन्फो देखना चाहते हो वो आप देख पाओगे, ठीक है। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ रही है। अब देखो, in this example the log function called decorator takes a function as an argument and returns a new function that logs the function call before and after the original function is called. तो यहाँ पर हमने सिंपली लॉग फंक्शन कॉल एक डेकोरेटर लगाया और इसने इतना सारा काम फ्री में करके दे दिया। तो ये फंक्शन जो लॉग फंक्शन कॉल है वो हमें एक बार लिखना पड़ेगा और हमें ऑटोमेटिकली क्या होगा, यहाँ पर डेकोरेटेड फंक्शन देखने को मिल जाएगा। तो बेसिकली सिंटेक्स क्या है, यही है, ये कर रहा है। अगर मैं यहाँ पर एट द रेट ग्रीट लिख दूँ अभी और इसके बाद मैं इसको कमेंट आउट करके एड वन कॉमा टू करूँ तो बात वही है, एक ही बात है। आप ऐसे कर लो ग्रीट लगा के या ऐसे कर लो बिना ग्रीट लगाए, बात बराबर है। लेकिन आप खुद ही बताओ, बार बार ऐसे लिखना चाहोगे या एक बार ग्रीट से डेकोरेट करके फंक्शन को नॉर्मली कॉल करना चाहोगे? आप कहोगे यार नॉर्मली कॉल करना चाहूँगा, एक बार मैं डेकोरेट करूँगा नॉर्मली कॉल करना चाहूँगा। हाँ, जो बिगिनर्स हैं वो ये मुझसे ज़रूर कह सकते हैं कि यार मैं ऐसे ही ठीक हूँ, मैं ऐसे ही ठीक हूँ। पता है सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है इंसान के साथ, मैं ऐसे ही ठीक हूँ। नहीं हो आप ऐसे ठीक। अगर आप ऐसे ठीक होते, देखो अगर आपको ऐसे ही रहना है ना तो ऐसे ही रहो, कुछ चेंज मत करो अपने बारे में, अपने मेहनत में कुछ चेंज मत करो, अपने लाइफस्टाइल में कुछ चेंज मत करो, आपकी लाइफस्टाइल में कुछ चेंज नहीं आएगा, जैसे है वैसे ही रहेगा, ठीक है। लेकिन चेंजेस लाओगे, the way you write code, the way you live your life, the way you work hard, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें चेंज करोगे अगर अपने बारे में, तब आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अगर आप वो काम करोगे जो कि आपने लाइफ में कभी नहीं किया, तब आपको वो रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे जो कि आपको लाइफ में कभी नहीं मिले। अभी आपके ऊपर है, आपको वो रिजल्ट्स देखने हैं जो कि लाइफ में आपको कभी नहीं मिले हैं या फिर आपको नहीं देखने हैं, ये आपके हाथ में है, ठीक है। तो ये डेकोरेटर्स और थोड़ा सा पिंच ऑफ मोटिवेशन भी आ गया इस, इस ट्यूटोरियल में। लेकिन डेकोरेटर्स काफ़ी पावरफुल है, फ्लेक्सिबल है और मज़ा आता है यार यूज़ करने में। और ये जो नोट्स मैं लिख रहा हूँ ना आप लोगों के लिए, यार इसको प्लीज़ इग्नोर मत करना, क्योंकि काफ़ी मेहनत से लिख रहा हूँ, ठीक है। तो ज़रूर इसको आप लोग पढ़ें, इस पर मेहनत करें। ये कोड आप यहाँ से क्लिक करके कॉपी कर सकते हो, यहाँ Repl में पेस्ट करके चला सकते हो, चलाओ, मेहनत करो, ठीक है। बहुत ईजी है। मैं बिलीव मी, जब मैंने स्टार्ट की थी ये सब चीज़ें सीखना, अगर इस तरह की कोई रिसोर्स होती ना तो मैं कुछ भी करके इस रिसोर्स को अपनाता, कैसे भी करके मैं सीखता। मैंने जब स्टार्ट किया था सीखना तब रिसोर्सेज थी ही नहीं, लिमिटेड तो छोड़ो, थी ही नहीं, ठीक है। आप बुक लो, आप पाँच छः तरीके फिगर आउट करो, उनमें से फिर आपका एक साल लग जाएगा ये फिगर आउट करने में कौन सा सही है कौन सा गलत है, और जब तक आपको पता चलेगा क्या सही है क्या गलत है, एक साल आपका बीत चुका होगा। वो सब अब नहीं है, आपको सीधा सच्चा रूट यहाँ पर हंड्रेड डेज ऑफ कोड में मैंने दिखाया है, तो उसको जो है आप यहाँ पर फ़ायदे में लो यार, उसका फ़ायदा उठाओ। एक बात और बताना चाहूँगा, क्योंकि सवाल बार बार आ रहे हैं कि जब भी मैं कोई Repl देता हूँ तो आपको कैसे यूज़ करना है। यार आप क्या करो ना कि यहाँ पर वाओ मेरे 41.6 के फॉलोअर्स हो गए रेपलिट पे, I just realise, thank you guys, जिसने भी फॉलो किया थैंक यू सो मच। तो यहाँ पर अगर हम फोक Repl करेंगे ना तो आपको यहाँ पर इस Repl का फोक मिले, ये फोक होकर मिल जाएगी Repl आपको, और उसके बाद आप यहाँ पे जो कोड वगैरह है इसको चला सकते हो, ठीक है। आप इसको अपना आराम से यूज़ में ले सकते हो। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। I hope कि आप लोग को मज़ा आया, डेकोरेटर समझ में आया। अगर आपने अभी तक ये hundred days of code playlist को एक्सेस नहीं किया तो इसको ज़रूर कर लेना। Wow, we just crossed one million views, मैंने अभी देखा।
काफ़ी बढ़िया चल रहा है यार, काफ़ी आपका जोश देख के ना मेरा जोश भी बढ़ रहा है, इसी वजह से अभी तक एक दिन भी मिस नहीं किया है मैंने। हम लोग लगातार कर रहे हैं, क्रिसमस न्यू ईयर एंजॉय कर रहे हैं, हंड्रेड डेज ऑफ कोड चल रहा है क्योंकि हंड्रेड डेज ऑफ कोड हमारा एंजॉयमेंट है, सब कुछ चल रहा है साथ साथ, ठीक है। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.